हाँ जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Pariksha Guide पर। सभी मित्र और मित्राणियों को आज मैं librarian भर्ती के रिगार्डिंग बहुत ही शानदार ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना, वीडियो बहुत ही छोटी रहने वाली है। दोस्तों अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी से librarian का कोर्स करते हैं, चाहे वो सी एल आई एस हो, डी एल आई एस हो, बी एल आई एस हो या फिर एम एल आई एस हो, तो आप लोग यूनिवर्सिटी की जांच अच्छे से कर लें कि उसे मान्यता प्राप्त है या नहीं है, क्योंकि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने शिक्षा विभाग को 12 यूनिवर्सिटियों की लिस्ट भेजी है और कहा है कि इन यूनिवर्सिटियों की जांच सख्ती से की जाए, कहीं ये स्टूडेंट को फर्जी डिग्रियां तो नहीं दे रही हैं। तो उन्हीं 12 यूनिवर्सिटियों के मैं नाम लेकर आया हूं आपके सामने, आप लोग भी देख लेना कहीं आपने इन्हीं यूनिवर्सिटियों से तो अपनी डिग्री प्राप्त नहीं की है librarian की, क्योंकि 2018 के बाद राजस्थान में जितनी भी भर्तियां हुई हैं उनमें कोई ना कोई स्टूडेंट ऐसा पाया गया है जो फर्जी डिग्री दिखाकर जिसने नौकरी प्राप्त की है, चाहे पीटीआई की भर्ती हो, librarian की भर्ती हो या फिर रीट की भर्ती हो। तो दोस्तों दैनिक भास्कर की ये न्यूज है, 12 यूनिवर्सिटी की सख्ती से जांच होगी। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 12 यूनिवर्सिटी की लिस्ट शिक्षा विभाग को भेजी है, जिसमें से पहली यूनिवर्सिटी है O P J S, O P J S यूनिवर्सिटी Churu की है। दूसरी यूनिवर्सिटी है सिंघानिया यूनिवर्सिटी झुंझुनू, तीसरी है सनराइज यूनिवर्सिटी अलवर और चौथी है जे एस यूनिवर्सिटी शिकोहाबाद यूपी की। पांचवी यूनिवर्सिटी है चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी हरियाणा और छठी यूनिवर्सिटी है रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद हरियाणा। सातवीं यूनिवर्सिटी है गोंडवाना यूनिवर्सिटी गढ़चिरौली महाराष्ट्र की और आठवीं है आरटीएम यूनिवर्सिटी नागपुर महाराष्ट्र की। उसके बाद दोस्तों नौवीं यूनिवर्सिटी है हमारे यहीं की है टाटिया यूनिवर्सिटी गंगानगर और दसवीं यूनिवर्सिटी है B R Ambedkar यूनिवर्सिटी Agra UP और ग्यारहवीं यूनिवर्सिटी है N H B G यूनिवर्सिटी Garhwal Uttarakhand और बारहवीं यूनिवर्सिटी है इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर कश्मीर की। तो ये 12 यूनिवर्सिटियों के नाम आपके राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने भेज दिए हैं शिक्षा विभाग को, क्योंकि जांच तो देखो शिक्षा विभाग ही करेगा, क्योंकि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड इनका काम परीक्षाओं का आयोजन करवाना होता है, ठीक है। अब इन्होंने आगे इसकी लिस्ट भेज दी है, अब शिक्षा विभाग अपने कर्मचारियों को भेजेगा एक एक यूनिवर्सिटी में और जांच करेगा। इसीलिए दोस्तों आप किसी भी यूनिवर्सिटी से librarian का कोर्स कर रहे हैं तो उनसे सर्टिफिकेट लीजिए और डिग्री भी लीजिए और प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी लीजिए। मतलब कि आपके जितने भी डॉक्यूमेंट वहाँ कॉलेज में बनते हैं, यूनिवर्सिटी से बनते हैं, वो सब आपको प्राप्त करने हैं।
और मैं तो यही कहूँगा कि एडमिशन लेने से पहले अच्छे से जांच कर लें, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट डेढ़ सियाने बनते हैं, सोचते हैं कि पैसा दो तमाशा देखो हाथों हाथ डिग्री। वो जमाना गया, आपको कभी भी नौकरी से निकाला जा सकता है अगर आप फर्जी तरीके से नौकरी हासिल करते हो, क्योंकि आपके नौकरी लेने से आपने कई लोगों का हक मार दिया होता है। इसीलिए दोस्तों अपनी डिग्री की जांच अवश्य कर लें।